हेलो दोस्तों, मैं Krishna Singh Gurukul coaching centre में आपका स्वागत करता हूं। आज हम आपको भारत की प्रमुख नदियां, जिसमें कि हिमालय तंत्र की प्रमुख नदियों के बारे में बताएंगे, जो इस प्रकार है। देखिएगा, जो सिंधु नदी है, भारत के उत्तर में स्थित हिमालय पर्वत पर सिंधु नदी। सिंधु नदी का उद्गम मानसरोवर लेक, ये जो झील है ये सिंगी खंबात, यहाँ पर मानसरोवर मानसरोवर झील से हुआ है, मानसरोवर झील से हुआ है। यह उत्तर की ओर यह बहते हुए हिमालय पर्वत की ओर ऊपर को बहते हुए बहते हुए भारत के जम्मू कश्मीर से होते हुए, भारत के जम्मू कश्मीर से होते हुए होते हुए जम्मू कश्मीर के बाद पंजाब से होते हुए पाकिस्तान में प्रवेश कर, कर जाती है। होते हुए पंजाब के बाद पाकिस्तान में प्रवेश करती है। सिंधु नदी की कुछ सहायक नदियां हैं, जिनमें से श्योक नदी, श्योक नदी जो इसमें इसके दाईं ओर से मिलती है। श्योक नदी जो सिंधु नदी में, श्योक नदी जो सिंधु नदी में दाईं ओर से मिलती है। इसके बाद इसके अंदर दूसरी नदी है लागेट नदी, दूसरी नदी है लागेट नदी। यह नदी सिंधु नदी में बाईं ओर दाईं ओर से मिलती है। यह नदी भी सिंधु नदी में दाईं ओर से मिलती है। इससे पहले एक नदी है जास्कर नदी, जास्कर श्रेणी आपने सुना होगा, हिमाचल प्रदेश में जास्कर श्रेणी भी है, पहाड़ियां भी है जास्कर के नाम की, और जास्कर के ही नाम की ये एक नदी है जिसको बोलते हैं जास्कर नदी। यह सिंधु नदी में बाईं ओर से मिलती है, यह सिंधु नदी में बाईं ओर से मिलती है। इसके बाद आगे जाने पर सिंधु नदी में दूसरी नदी का नाम है काबुल नदी, दूसरी नदी का नाम है काबुल नदी। काबुल नदी सिंधु नदी में दाईं ओर से मिलती है। काबुल के बाद में नीचे आती है तोची नदी, इसी के नीचे आती है कंडाल नदी। ये सारी की सारी नदियां सिंधु नदी की सहायक नदी हैं। जो उत्तर से दक्षिण का जो क्रम है, जो इनका उत्तर से दक्षिण तक का पांच नदियों का क्रम है, पांच नदियों का नदियों का क्रम है वह ये है। देखिएगा, नंबर एक पर है सिंधु नदी, नंबर वन पर है सिंधु नदी, नंबर दो पर जो नदी है झेलम नदी, नंबर दो झेलम, नंबर तीन चिनाब, नंबर चार रावी और नंबर पांच आपकी सतलुज नदी, नंबर पांच सतलुज नदी। यह कई बार यह कई बार यूपीपीसीएस यूपीपीसीएस की परीक्षाओं में प्लस बीसीडी सभी परीक्षाओं में इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं कि हिमालय तंत्र में बहने वाली नदियों का उत्तर से उत्तर से दक्षिण का क्रम बताइए, ऊपर से नीचे का क्रम बताइए, जिसमें सारी नदियां ऊपर से नीचे का क्रम, यानी कि पहले नंबर पर जैसे, जैसे आपको पता है सिंधु नदी है, दूसरे नंबर पर नंबर पर झेलम नदी है, तीसरे नंबर पर आपकी चेनाब नदी है, चौथे नंबर पर रावी नदी है और पांचवें नंबर पर आपकी सतलज नदी है। तो यह क्रम उत्तर से दक्षिण और दक्षिण से उत्तर एग्जामिनर बार बार बदल बदल कर पूछ लेता है। तो ये सभी नदियां मैं आपको बता रहा हूं, जरा ध्यान से देखिएगा। अभी आपकी एक नदी पूरी हुई है जिसका नाम है सिंधु नदी, ठीक है। सिंधु नदी का उद्गम मानसरोवर लेक से होता है। मानसरोवर लेक से भारत के जम्मू कश्मीर से होते हुए, भारत के जम्मू कश्मीर से होते हुए, पंजाब से होते हुए यह नदी पाकिस्तान में प्रवेश कर जाती है। इसके बाद हम देखते हैं दूसरी नदी का नाम है झेलम नदी। झेलम नदी, झेलम नदी, झेलम नदी का उद्गम हिमाचल पर्वत हिमाचल पर्वत श्रेणियों से हुआ है। यह नदी झेलम से हिमालय जम्मू कश्मीर से निकलकर प्रवाह करते हुए पाकिस्तान, पंजाब से होते हुए पाकिस्तान में प्रवेश कर जाती है। इसी की इसके बाद जो दूसरी है इसकी सहायक नदी जो है चिनाब नदी। चिनाब नदी की जो दो सहायक नदियां हैं, एक है चंद्र चंद्रा और एक है भागा। इनका नाम है चंद्रभागा। इन नदियों का नाम है चंद्रभागा। इन दोनों नदियों से मिलकर ही चिनाब चिनाब नदी का, इन दोनों नदियों से मिलकर ही चिनाब नदी का उद्गम हुआ है, ठीक है। इन दोनों नदी से मिलकर ही चिनाब नदी का उद्गम हुआ। फिर देखिएगा तीसरी नदी है आपकी रावी नदी। तीसरी नदी है आपकी रावी नदी। रावी नदी, रावी रावी नदी भी हिमाचल प्रदेश से निकलकर हिमाचल प्रदेश से निकलकर पंजाब होते हुए पाकिस्तान चली जाती है। इसके बाद में नदी है आपकी व्यास नदी। व्यास नदी, व्यास नदी का उद्गम हिमाचल प्रदेश की पर्वत श्रेणियों से होता है और इनसे यहाँ से इसका निकास होने के बाद में यह नदी सतलज नदी की सहायक नदी बन जाती है। सतलज नदी की सहायक नदी बन जाती है क्योंकि यह सतलज नदी में मिल जाती है, सतलज नदी में मिल जाती है। अब आपको दिखाते हैं सतलज नदी। सतलज नदी का उद्गम राक्षस ताल के, मानसरोवर के राक्षस ताल के निकट से होता है राक्षस ताल के निकट से होता है। यह नदी सतलज से निकलकर, मतलब राक्षस ताल से होते हुए, हिमाचल प्रदेश से होते हुए बहती है। बहते हुए यह पंजाब में पहुंचती है और पंजाब से आगे निकल जाती है, ठीक है। परंतु इसी के बीच में यह नदी सतलज नदी एक ही स्थान पर हरि के बैराज का निर्माण करती है। किसका? हरि के बैराज का। हरि हरि के बैराज, हरि के बैराज से ही हमारी भारत की, हरि के बैराज से ही भारत की सबसे बड़ी नहर निकलती है, जिसका नाम है इंदिरा गांधी नहर, जिसका नाम है इंदिरा गांधी नहर। यह नहर भारत के राजस्थान राज्य की लाइफलाइन है। जिस प्रकार से गंगा भारत के, भारत की लाइफलाइन है, भारत की सबसे बड़ी लाइन है, भारत की सबसे पवित्र नदी गंगा है, उसी प्रकार से राजस्थान के 33 जिलों, राजस्थान में जो 33 जिले हैं उनमें से 28, लगभग 28 जिलों को सिंचित करने वाली, लगभग 28 जिलों को सिंचित करने वाली नहर का नाम है इंदिरा गांधी नहर। इस नहर के माध्यम से ही राजस्थान राज्य में, इस नहर के माध्यम से ही राजस्थान राज्य में कृषि व खाद्य पदार्थों का उत्पादन, कृषि व खाद्य पदार्थों का उत्पादन किया जाता है, ठीक है, का उत्पादन किया जाता है। इस नदी के द्वारा श्री गंगानगर और हनुमानगढ़, इस नदी के द्वारा श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ आदि जिलों को सिंचित किया जाता है, सिंचित किया जाता है, ठीक है जी, धन्यवाद।